नमस्कार friends, welcome to study with Neelam. I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। आज हम स्टैटिक्स जीके का लेक्चर नंबर फाइव करेंगे। अभी तक के लेक्चर हम चार कर चुके हैं। जिन स्टूडेंट्स ने वो नहीं देखे और जिन्हें लगता है कि उनका जीएस बहुत अच्छा है तो वो वहां जाकर चेक कर सकते हैं कि उनका जो जीके है वो कितना सॉलिड है। ओके, तो चलिए हम शुरू करेंगे आज का लेक्चर। उससे पहले आप गूगल प्ले स्टोर पर जाइए और वहां से डाउनलोड कीजिए Studywithneelam app. यहाँ पर आपको हमारे सभी प्रीवियस वीडियो प्लस हमारे पीडीएफ और प्लस आपको क्विज मिलेगा जीके का। ओके, और हमारे जो भी अपकमिंग कोर्स हैं उसकी इंफॉर्मेशन भी आपको प्राप्त होगी Studywithneelam app पर। आप हमसे सभी सोशल नेटवर्किंग साइट्स पे फॉलो कर सकते हैं। आप हमारी फेसबुक और इंस्टाग्राम की स्टोरीज में जाकर जो एमसीक्यूज होते हैं वो देख सकते हैं। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और पीडीएफ के लिए हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए तो फटाफट शुरू करते हैं हम स्टैटिक जीके कैसा है आपका। इडुक्की हाइड्रो इलेक्ट्रिक परियोजना निम्न में से किस राज्य तथा नदी पर है? तो राइट आंसर इज पेरियार नदी, केरल। किस राज्य में है? केरल राज्य में। किस नदी पर है? पेरियार नदी पर है। पेरियार नदी, केरल राज्य, इडुक्की हाइड्रो इलेक्ट्रिक परियोजना। कोयना हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट किस निम्न में से किस राज्य या केंद्र शासित या केंद्र शासित प्रदेश में है? तो कोयना परियोजना है आपकी महाराष्ट्र में। किस नदी पर है? तो कोयना नदी पर है। किस नदी पर है? कोयना नदी पर ही है। विजयवाड़ा शहर निम्न में से किस नदी के तट पर स्थित है? मैं डेली current affairs पढ़ाती हूँ और उसमें जब किसी भी राज्य का नाम आता है तो उससे रिलेटेड जो स्टैटिक्स जीके के एग्जाम में आने वाले क्वेश्चन है वो जरूर डिस्कस करती हूँ। तो जो डेली देख रहे होंगे current affairs तो उन्हें पता होगा ये मैं हर दो से चार दिन में जब भी कृष्णा नदी या आंध्र प्रदेश का नाम आता है तो मैं ये बताती हूँ विजयवाड़ा किस शहर के किनारे, किस नदी के किनारे, तो ये है कृष्णा नदी के किनारे। याद रखिएगा, विजयवाड़ा कृष्णा नदी। निम्नलिखित नदियों तथा उनके किनारे स्थित शहरों के गलत युग्म का चयन करें। एक और चीज बोलना चाहूंगी आप लोगों को, अगर जिन स्टूडेंट्स का जीके बहुत अच्छा है तो वो वीडियो को पॉज करके अपना आंसर करें पहले, ठीक है, कमेंट कर सकते हो आप अपना आंसर, देन फिर आप देखिए कि आपका आ, कितना जीके स्ट्रांग है, नहीं है तो स्ट्रांग कीजिए। ओके, चलिए, डिब्रूगढ़ ब्रह्मपुत्र नदी, ग्वालियर चंबल नदी, अयोध्या गंगा नदी, सूरत ताप्ती नदी। तो यहाँ पर हमें किसका आंसर देखना था? गलत। तो हमारा गलत आंसर होगा यहाँ पे, गलत जो होगा वो होगा अयोध्या। अयोध्या किस नदी के किनारे है? सरयू नदी के किनारे। किस नदी के किनारे? सरयू नदी के किनारे। याद रखिएगा, भूलिएगा मत। और बाकी ऑप्शंस को भी याद रखते हुए चलिएगा, क्योंकि डिब्रूगढ़ भी एग्जाम में आ चुका है, किस नदी के किनारे? ब्रह्मपुत्र। इसको भी बच्चे गंगा लगाकर आए हैं, ठीक है, बिल्कुल जल्दबाजी मत किया कीजिए एग्जाम में। ग्वालियर है चंबल नदी के किनारे और सूरत है ताप्ती नदी के किनारे।
लखनऊ शहर किस नदी के तट पर स्थित है? तो लखनऊ है गोमती नदी। किस नदी के तट पर है? गोमती नदी के तट पर है। उत्तर प्रदेश की राजधानी है। राजनाथ सिंह जी का लोकसभा क्षेत्र है क्या? लखनऊ। ठीक है, तो याद रखिएगा लखनऊ। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित विकल्पों में से गलत का चयन कीजिए। कोलकाता हुगली नदी के किनारे, किस नदी के किनारे है? हुगली नदी के किनारे। और यही देश की पहली अंडर वाटर ट्रेन प्रोजेक्ट काम करेगा। Okay, under water train project कहाँ पर? हुगली में। हुगली कोलकाता। हुगली से एक और है हुबली। हुबली को मिस मत, मतलब मिसमैच मत कीजिएगा। हुबली में क्या बन रहा है? देश का सब, विश्व का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म बन रहा है। कहाँ है हुबली? कर्नाटक में, 1400 मीटर। ओके, हैदराबाद किस नदी के किनारे? मूसी नदी के किनारे। फिरोजपुर सतलुज नदी के किनारे और नासिक कावेरी नदी के किनारे। तो ये हमारा आंसर क्या होगा? गलत होगा, है ना। गलत का चयन करना था तो नासिक किस नदी के किनारे है? गोदावरी नदी के किनारे। किस नदी के किनारे है? गोदावरी के नदी के किनारे है। ओके, नासिक का कुंभ भराता है तो किस नदी में नहाने जाते हैं? गोदावरी नदी में नहाने जाते हैं। ठीक है, चलिए, उज्जैन शहर किस नदी के किनारे स्थित है? तो उज्जैन में भी कुंभ का आयोजन होता है, तो किस नदी में नहाने जाते हैं, स्नान करने या अपने पाप धोने जाते हैं? क्षिप्रा नदी में। कहाँ पर? क्षिप्रा नदी, उज्जैन क्षिप्रा नदी हम देख चुके हैं। चंबल ग्वालियर नदी, ग्वालियर है चंबल नदी के किनारे। खान नदी के किनारे है इंदौर। क्वेश्चन अगर आता है इंदौर किस नदी के किनारे, तो आपको राइट आंसर लगाना है खान नदी के किनारे। और नर्मदा के किनारे तो जबलपुर, खंडवा, होशंगाबाद, इस तरीके से बहुत सारे शहर हैं। निम्नलिखित शहरों की उनकी नदियों के किनारे स्थित होने के गलत विकल्प का चयन करें। ओके, गलत देखना है हमें। अमरावती कृष्णा नदी, राइट। ये जो है आपका, ये अमरावती है आपका जो क्वेश्चन, ये है आपके महाराष्ट्र वाला। ओके, आंध्र प्रदेश वाला अमरावती नहीं है। गया जो बौद्ध धर्म का केंद्र है बिहार में, ये किस नदी के किनारे? फाल्गु नदी के किनारे। भरूच गुजरात में नर्मदा नदी के किनारे। कोटा लूनी नदी के किनारे। तो यहाँ पर हमारा रॉन्ग आंसर होगा कोटा, क्योंकि लूनी नदी के किनारे नहीं है कोटा, कोटा है चंबल नदी के किनारे। किस नदी के किनारे? चंबल नदी के किनारे। अगर आपने पढ़ा होगा तो कोटा बैराज, ओके, ये कहाँ है? चंबल नदी पर बना है। बाकी भी सभी इंपॉर्टेंट है, तो सबको याद करते हुए चलना है आपको। विभिन्न राज्यों के लोक नृत्य देखेंगे अब हम फटाफट। निम्नलिखित में से कौन से नृत्य झारखंड राज्य से संबंधित हैं? झारखंड के देखना है तो छाऊ और पाइका दोनों ही नृत्य कहाँ के हैं? झारखंड राज्य के। छाऊ पाइका झारखंड, छाऊ पाइका झारखंड, ठीक है। तो छाऊ पाइका को आप कर सकते हैं, मतलब याद करने के लिए बता रही हूँ सिर्फ मैं। खंड छाऊ पाइका, खंड छाऊ पाइका, ठीक है। ये खंड क्या है? एक आइसक्रीम का नाम है और आपने छपाक से खाया और गप कर गए, तो छाऊ पाइका इस तरीके से आप याद कर लीजिएगा, ठीक है। छाऊ पाइका। बिहू, बिहू तो बहुत आता है एग्जाम में, ये है असम।
असम का है बिहू नृत्य और असम का ही है कली गोपाल। असम का ही है बिहू नृत्य और कली गोपाल भी कहाँ का है? असम का ही है। ये दोनों नृत्य कहाँ के हैं? असम के। आप इसको ऐसे याद कर सकते हैं, असम नाम का जो लड़का है उसकी बहू है, ठीक है, बिहू उसकी बहू है, और ये दोनों बिहू का भाई कौन है? कली गोपाल है। क्या नाम है बिहू के भाई का? कली गोपाल। तो असम नाम के लड़के की वाइफ का नाम है बिहू और उसके भाई का नाम क्या है? कली गोपाल, ठीक है। ये सब लोग कहाँ रहते हैं, या ये आप याद रखिएगा ना, असम में रहते हैं। ओके, गरबा कहाँ पर होता है? तो ये गुजरात में होता है। कहाँ होता है? गुजरात में होता है गरबा। नेक्स्ट देख लेते हैं, गिद्धा भांगड़ा लोक नृत्य का संबंध निम्न से किस राज्य से है? तो गिद्धा और भांगड़ा होते हैं कहाँ? पंजाब में। किस राज्य से संबंधित है गिद्धा भांगड़ा? पंजाब राज्य से, ठीक है। गिद्धा और भंगड़ा पंजाब राज्य। गलत कथन, निम्नलिखित में से गलत युग्म का चयन करें। ओके, तो ये है कठपुतली नृत्य कहाँ पर? राजस्थान में, राइट। घूमर राजस्थान, राइट। ये SSC 2013 में आ चुका है ये वाला क्वेश्चन, ठीक है, याद रखना। सुई सीनी नृत्य कहाँ पर है? राजस्थान। पाइका कहाँ का है? तो पाइका हम देख चुके हैं, कहाँ का है? झारखंड का। खंड छाऊ पाइका आइसक्रीम का नाम है, खंड छाऊ पाइका आइसक्रीम खाइए झारखंड की, तो खाइएगा, ओके, याद रखिएगा। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा लोक नृत्य नागालैंड राज्य से संबंधित है? एक ही चीज है भाई, नागालैंड में नागा से क्या हो गया? नागों के देवता, ठीक है, नागों की भूमि नागालैंड। हम सिर्फ याद करने के लिए कर रहे हैं ये सब। नागों की भूमि नागालैंड और इनकी होती है वहां पर क्या? चोंच। क्या होती है नागालैंड में? नागों की चोंच होती है, ठीक है। तो कौन सा नृत्य है नागालैंड का? चोंग नृत्य। कौन सा है? चोंग नृत्य। सुईसीनी राजस्थान, गरबा गुजरात, बिरहा कहाँ का है? मध्य प्रदेश। बिरहा मध्य प्रदेश। निम्नलिखित में से कौन से लोक नृत्य गोवा राज्य से संबंधित है? ढकनी और मांडी। तो राइट आंसर होगा दोनों। दोनों कहाँ से? गोवा राज्य से हैं। ढक्कन की मंडी कहाँ लगती है? गोवा राज्य में लगती है। ढक्कन खरीदना हो तो ढक्कन की मंडी गोवा राज्य में लगती है। ओके, याद हो जाएगा शायद, ढक्कन की मंडी गोवा राज्य। ढकनी और मांडी किस राज्य के लोक नृत्य है? गोवा राज्य के हैं। मुखोटा नृत्य, युद्ध नृत्य का संबंध किस राज्य से है? ठीक है, मुखोटा और युद्ध नृत्य का संबंध है आपके अरुणाचल प्रदेश से। कहाँ से? अरुणाचल प्रदेश से। देखिए देखिए जैसे गोटमार जो मेला होता है वो मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में होता है ना, उसका आयोजन आज होना है मध्य प्रदेश में। कहाँ पर? छिंदवाड़ा में। लोगों ने लेकिन पुलिस की पुलिस ने धारा 144 लगाई थी, उसके पहले ही उन्होंने गोटमार मेला का खेल लिया एक दिन पहले, जिससे धारा 144 का उल्लंघन हुआ, वो लोगों की गिरफ्तारी चल रही है पुलिस के द्वारा। तो वो लोग क्या करते हैं भाई, बिल्कुल सज धज के आते हैं, प्रोटेक्ट होकर एक दूसरे पर पत्थर मारते हैं, तो उसमें होता है गोट मारना, ठीक है। उसी तरीके से मुखौटा और युद्ध नृत्य, जब युद्ध की तैयारी की जाती है तो जो सैनिक होते हैं, ठीक है, कहाँ के सैनिक, अरुणाचल प्रदेश के जो सैनिक होते हैं वो मुखौटा पहन के निकलते हैं। कब? प्राचीन काल में, जो इसकी हिस्ट्री है उसमें जब सैनिक जाते थे युद्ध पर तो वो मुखौटा पहन के जाते थे। कहाँ, किस राज्य के सैनिक? अरुणाचल प्रदेश के सैनिक। तो आपको याद हो जाएगा कि अरुणाचल, देखिए आप लोगों को जो मैं ये बता रही हूँ ये आपको याद हो चुका है, ठीक है, हो ही गया है। अब आप इसको जब दोबारा वीडियो को करेंगे, आप लगाएंगे खुद से आंसर, तो मुझे हंड्रेड परसेंट उम्मीद है कि आपसे क्वेश्चन बनेगा। इसलिए स्टोरी जो कनेक्ट करके सुनाई जा रही है उसे याद करते जाओ, बस अच्छे से सुनो ध्यानपूर्वक, ठीक है। तो अरुणाचल प्रदेश के कौन कौन से? मुखौटा और युद्ध नृत्य। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम। निम्नलिखित में से नृत्य और उनसे संबंधित राज्यों के गलत विकल्प का चयन करें। गलत विकल्प देखना है हमें, तो गढ़वाली उत्तराखंड में है, राउफ जम्मू कश्मीर, छपेली हिमाचल प्रदेश, डंडा नाव तो ये है हिमाचल प्रदेश, ना कि उत्तराखंड। हमें गलत देखना था, ठीक है। तो देखिए गढ़वाली कहाँ होता है? उत्तराखंड में होता है, अच्छे से याद रखना। गढ़वाली जनजाति भी उत्तराखंड में पाई जाती है, ठीक है। गढ़वाली रेजिमेंट भी है सेना में। राउफ अलग ही लग रहा है बिल्कुल नाम, उफ जम्मू कश्मीर का वेदर, ठीक है, मतलब रोमांचित हो उठते हैं आप जम्मू कश्मीर की जन्नत की जब बात होती है तो राउफ, ठीक है, कहाँ है? जम्मू कश्मीर में। छपेली हिमाचल प्रदेश, छपेली हिमाचल प्रदेश और डंडा नाव, ठीक है, छपेली और डंडा नाव दोनों लेकर कहाँ गए आप? हिमाचल प्रदेश घूमने, ठीक है। छपेली मतलब छपेली आप चप्पल या कुछ और से कनेक्ट कर सकते हैं इसे। छपेली और डंडा लेकर गए कहाँ? हिमाचल प्रदेश में, ठीक है, घूमने के लिए। तो ये याद हो जाएगा आपको। गाड़ी नृत्य का संबंध किस राज्य से? भाई गाड़ी तो चलती है छत्तीस पहियों वाली। कौन सी पहियों वाली? छत्तीस पहियों वाली गाड़ी चलती है कहाँ? छत्तीसगढ़ राज्य में, ठीक है। तो छत्तीस गाड़ी छत्तीसगढ़, छत्तीस गाड़ी छत्तीसगढ़। ओडिशी नृत्य, ये बहुत इजी है, ओडिशी नृत्य ओडिशा राज्य में, ओडिशी ओडिशा राज्य में। लावणी नृत्य, लावणी बहुत ज्यादा फेमस है, किस राज्य में होता है? महाराष्ट्र में होता है। लावणी महाराष्ट्र, लावणी महाराष्ट्र। लावणी वैसे तो एक त्यौहार है, ठीक है, लेकिन वहां पर इससे संबंधित नृत्य होता है तो कभी-कभी नृत्य से भी आ जाता है क्वेश्चन। ओके, लाभ करके आ जाता है, लाभ, ओके, लावणी का। चलिए, बागला नृत्य का संबंध निम्न में से किस राज्य से? तो ये है बागला मेघालय से। कहाँ से है? मेघालय से है। मेघालय के चेरापूंजी में बहुत ज्यादा बारिश होती है, है ना। उस बारिश में क्या आते हैं? बागला नामक पक्षी आता है। कौन सा पक्षी आता है जब बारिश ज्यादा होती है? बागला नामक पक्षी आता है। ठीक है, तो याद रखना मेघालय का बागला, मेघालय का बागला पक्षी, बागला नृत्य मेघालय। निम्नलिखित में से किस लोक नृत्य का संबंध उत्तर प्रदेश से नहीं है? नहीं है पूछा जा रहा है। कजरी रासलीला का है, झोरा नौटंकी का है, चरकुला का है, तो यस यक्षगान का नहीं है। इसका किस राज्य से? इसका राज्य संबंध है केआरटी से, कर्नाटक से। किस राज्य से संबंधित है यक्षगान? बहुत आ चुका है यक्षगान, बिल्कुल अच्छे से याद करना इसे, कर्नाटक से है यक्षगान। लोक नृत्य करने वाले को क्या कहा जाता है? अब आप लोग बोलेंगे लोक नृतक, नहीं भाई, लोक नायक बोला जाता है। ठीक है, ये भी SSC और आरआरबी में आ चुका है क्वेश्चन, और राइट आंसर क्या रहेगा? लोक नृत्य करने वाले को लोक नायक कहा जाता है। क्लियर है? तमाशा का संबंध निम्न में से किस राज्य से है? तो तमाशा है महाराष्ट्र का, तमाशा का संबंध महाराष्ट्र राज्य से है। ठीक है, वहीं पर है बॉलीवुड जो तमाशा दिखाता है ना, मतलब मूवीज बनाता है, याद करने के लिए बता रही हूँ, अदरवाइज मत लीजिएगा। आज का क्वेश्चन है आपका, झोरा नृत्य का संबंध किस राज्य से? ये रहे आपके ऑप्शन, जितने स्टूडेंट देखें उतने जवाब दीजिएगा, और मुझे पता है आप लोग सब जवाब दोगे। ओके, तो ये था हमारा आज का lecture number five statics GK. I hope आपको पसंद आया होगा और इन्फॉर्मेटिव भी लगा होगा। और अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। Thanks for watching, have a great day and take care.